नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल मनी मैटर्स में। आज मैं आपको बताऊंगा south indian bank के बारे में। इस बैंक को कोई छोटा रॉकेट बता रहा है, कोई बता रहा है कि ये जैकपॉट शेयर है, कोई कुछ बता रहा है। तो इसके ऊपर क्या है सही विश्लेषण वो आज आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपने वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, अभी तक चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके और स्टॉक्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, तो देखिए, क्योंकि स्टॉक से एक्चुअली ये छोटे और ये प्राइवेट बैंक्स हैं और इनके ऊपर रिपोर्ट्स इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस आ जाती है कि गवर्नमेंट का, ये देखिए, government looking at a avenue to merger PSU banks, finance minister Arun Jaitley. मतलब अरुण जेटली बोल रहे हैं कि जितने भी छोटे छोटे बैंक्स हैं ये पीएसयू बैंक के साथ में इनका मर्जर करने के चक्कर में ये लगे हुए हैं। इनका है एक उद्देश्य है इस छोटे बैंकों को बड़े बैंकों में मर्ज करके और एक बड़ी मतलब एंटाइटी बनाना। जैसे कि आपने इससे पहले देखा कैपिटल फर्स्ट का मर्जर हुआ था एचडीएफसी में, उसके बाद लक्ष्मी विलास बैंक का और इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में इसके अप्रूवल चल रहा है। तो इस तरीके से अभी आईडीबीआई बैंक और एलआईसी का भी बात चल रही है। तो अब इसी तरीके से south indian bank का भी हो सकता है किसी बड़े बैंक में मर्जर हो जाए। कई बैंकों के साथ में बात है, जैसे देना बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक, इन सब बैंकों के साथ में बात चल रही है। अब बताता हूँ इस बैंक में आपको क्या है, कोई फ़ायदा है या घाटा है, इस बारे में अगर जाएंगे तो कंपनी की इन्फॉर्मेशन अगर आप देखेंगे तो कंपनी इन्फॉर्मेशन में आपको आज का अगर चार्ट दिखाता हूँ तो ये चार्ट बहुत ही मतलब इस तरीके का चार्ट आपको देखने को मिलेगा, जैसे एकदम स्टेबल चार्ट है, इसमें कुछ भी ना ज़्यादा अप मूव है ना कुछ है। ये देखिए आज का अगर देखते हैं तो लो है पंद्रह रुपये पचास, सत्रह रुपये पचास पैसे का, हाई है सत्रह रुपये सत्तर पैसे का, यानी बीस पैसे का में ही घुमा है शेयर। उसके बाद अगर फिफ्टी टू वीक्स की हाई की बात करते हैं तो बारह रुपये पैंतालीस पैसे से इसका हाई था और लो था, और इसका हाई है सत्ताईस रुपये पैंतालीस पैसे। तो बहुत ही मतलब ये देख लीजिए कि सत्रह अठारह रुपये का इसका हाई लो है। अब अगर इसकी मार्केट कैप की बात करते हैं तो मार्केट कैपिटल इसके पास है तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर पॉइंट निन्यानवे करोड़ का है, और वॉल्यूम भी तो ठीक ठाक है। इसकी रिटर्न की बात करें तो छः महीने का रिटर्न इसका शानदार रिटर्न है six thirty nine point sixty eight percent, और एक साल का रिटर्न अगर देखेंगे तो यही सेम है, पूरी बात उल्टी हो जाती है, तीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। अब आपको थोड़ा सा जान लेना चाहिए कि south indian bank है क्या। ये जो है फर्स्ट प्राइवेट बैंक थी जो कि केरला में उन्नीस सौ चौंसठ में आरबीआई के अंदर में रजिस्टर्ड हुई थी। ये फर्स्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है जिसने कि जिसकी अपने एनआरआई ब्रांच भी खोली थी नाइनटीन नाइन्टी टू में। और इसकी जो प्राइवेट बैंक जो है ये ओवरसीज ब्रांच भी इनकी है, तो ये देख लीजिए, तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। और आज की डेट में अगर बात करते हैं तो इसके टोटल छः सौ सेवेंटीन, छः सौ सत्तानवे इसकी ब्रांचेस हैं, छः छः पाँच ए टी एम है, छः सौ पैंसठ, और दो कंट्रियों में ये वर्क करता है। अब ये तो रही south indian bank के बारे में बात, अगर आज का इसका मूव देखिए तो nse का मैंने ये स्क्रीनशॉट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि इसका क्या हिसाब किताब है। इसकी फेस वैल्यू एक रुपये की है और इसमें ट्रेडेड जो शेयर्स हैं तो एक करोड़ दो लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तानवे शेयरों का आज ट्रेड हुआ है। और ट्रेडेड जो वैल्यू थी वो देखिए एक सौ एक हज़ार आठ सौ एक पॉइंट पाँच पाँच लाख की थी। अब इसकी ये जो है मार्केट में कितना फ्री फ्लो है, फ्लोट है इसका देखिए तीन हज़ार एक सौ पचासी करोड़ का इसका है। और बाकी fifty two weeks high low की तो बात हो ही चुकी है और आज के भी हो चुकी है। अब अगर इधर बात करते हैं कि अगर 16 अप्रैल की बात करते हैं जो लास्ट इसमें ट्रेड हुआ था 16 अप्रैल में इसमें कितने डिलीवरी गई, तो डिलीवरी इसकी 36 परसेंट की डिलीवरी गई है। मतलब क्लियर है कि लोग अगर इसमें पैसा लगा रहे हैं, अगर जो वॉल्यूम जो एक करोड़ दो लाख सैंतालीस हज़ार का वॉल्यूम जो ट्रेड हुआ भी है तो उसमें से मात्र सैंतीस सैंतीस लाख शेयर ही डिलीवरी में गए हैं। बाकी लोगों ने अपने सौदे बनाए और काटे हैं, या फिर जिनकी पीछे पोजीशन होगी तो वही उन्होंने अपनी काटी। अब इसका देखो पी है दस के पी पे और ईपीएस इसका वन पॉइंट सिक्स वन का है, बहुत ही ख़राब है। और प्राइस बुक भी इसके पास कोई ख़ास नहीं है, डिलीवरी thirty five percent show कर रहा है। और डिविडेंड यील्ड के अगर उसके ऊपर जाए तो ये डिविडेंड यील्ड इसकी ओवरऑल ठीक ही है, two point two five two eight की है। अब अगर इसका कंपेयर करते हैं इसकी पीयर कंपनी के साथ में, तो पीयर कंपनी में अगर एच डी एफ सी की बात करें तो, तो इसका एक साल का रिटर्न है अठारह परसेंट का। स्टेट बैंक की बात करें छब्बीस परसेंट का रिटर्न दिया है कोटक महिंद्रा बैंक ने अठारह परसेंट का, आईसीआईसीआई बैंक ने फोर्टी वन परसेंट का। जबकि इसी अगर एक साल की बात करते हैं तो south indian bank ने नेगेटिव तीस परसेंट का रिटर्न दिया है। अब नेक्स्ट अगर बात करते हैं एक साल में आपने पाया क्या है, तो अगर आपने एक लाख रुपए लगाए होंगे तो उस आपके तीस प्रतिशत घट के sixty nine nine thousand nine hundred eighty rupees आपका टोटल बचा है। तो इसमें आपको तगड़ा लॉस हुआ होगा अगर एक साल से आप होल्ड करके बैठे हुए हैं। अब अगर इसके प्रॉफिट लॉस की अगर बात कर लें तो इसके सेल्स में तो ग्यारह परसेंट की जो तीन साल के अंदर में ग्रोथ हुई है, उसी के साथ में इंडस्ट्री की जो ग्रोथ है वो दस परसेंट की थी और ये पैट फोर नाइन का है, जबकि इंडस्ट्री का पैट माइनस इलेवन था। अभी सेल्स के ऊपर अगर करोड़ में अभी आपको ग्रॉस प्रॉफिट दिखा रहा है टू वन एट, अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो जीरो है। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यही मेन चीज़ होती है, तिरासी हज़ार का प्रॉफिट इसने दो हज़ार अठारह में दिसंबर क्वार्टर में किया है, सितंबर क्वार्टर में सत्तर सत्तर करोड़ का किया है और उससे पहले तेईस करोड़ का, एक सौ चौदह करोड़ का, तीन सौ मतलब दो हज़ार अठारह फाइनेंस ईयर दो हज़ार अठारह की अगर बात करते हैं तो पहले इसका तीन सौ चौंतीस करोड़ से गिर के और पूरा एफआई में इसने तीन सौ चौंतीस करोड़ किया है, जबकि एक सौ चौदह मतलब ये काफ़ी एक सौ चौदह करोड़ मार्च में था, उसके बाद काफ़ी गिर गया है।
और अब नेक्स्ट अगर बात करते हैं कि अगर कंपेरेटिवली अगर कंपेयर करते हैं इसका सेंसेक्स और निफ्टी के साथ में, तो जहां निफ्टी और सेंसेक्स ने शानदार रिटर्न दिया है, वहीं ये south indian bank ने तीन साल में नौ परसेंट और बाकी दो साल और एक साल में तो इसने हताश ही किया है। तीस माइनस तीस परसेंट माइनस बाईस परसेंट का रिटर्न है, जो कि बहुत ही ख़राब है। और जबकि और बैंक अच्छे काम कर रहे हैं, उसी के ऊपर ये बैंक बहुत ख़राब कर रहा है। अब अगर बात करते हैं इसकी mutual fund होल्डिंग्स की बात, तो इसमें टाटा आर्बिट्रेज फंड ने, आईसीआईसीआई के काफ़ी फंड्स ने और Kotak equity savings growth fund ने अपना पैसा लगा रखा है। पर उनकी अगर हिस्सेदारी की बात करें तो टाटा आर्बिट्रेज का जो है उसी का ही सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है और वो उसने चार करोड़ के आसपास का माल उठा रखा है। बाकी आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने अपना जो है उसने भी अच्छा माल उठा रखा है। मतलब कुल मिला के आईसीआईसीआई और टाटा और कोटक महिंद्रा तीन जो है टॉप इसके फंड होल्डर हैं। अब अगर इसकी डिविडेंड हिस्ट्री की बात करते हैं तो डिविडेंड इस कंपनी ने सत्तर जुलाई सत्रह जुलाई अठारह में दिया है और ये डिविडेंड दोनों साल की बात करें तो दोनों साल इसने चालीस चालीस परसेंट का डिविडेंड दिया है। तो अब इसकी फेस वैल्यू एक रुपये की है, तो मतलब है चालीस पैसे का डिविडेंड एक शेयर पे इसने दिया है। तो ठीक है, तो डिविडेंड तो ख़राब नहीं है, क्योंकि अगर इसकी बात बात करते हैं तो आप देखिए बायर सेंटीमेंट अगर इसकी बात करते हैं मनी कंट्रोल में जो सेंटीमेंट है तो उसकी अगर सेंटीमेंटर की बात करते हैं तो सेंटीमेंट्स क्या है, तो 86 परसेंट लोग इसको बाई और 14 परसेंट लोग इसको सेल करने की सलाह दे रहे हैं। अब आपको बता देता हूँ जी बिजनेस पे एक इन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया था जिसमें ये एक ये शेयर चलता क्यों नहीं प्रोग्राम में, तो उन्होंने बताया था इस कंपनी के बारे में काफ़ी कुछ बताया था। उन्होंने बताया था कि ये कंपनी डेट फ्री कंपनी है, इसमें कोई प्रमोटर नहीं है और इसकी जो है म्यूचुअल फंड्स के पास ज़्यादा से ज़्यादा होल्डिंग है, इन्वेस्टर्स मतलब सब कुछ इसका अच्छा होने के बावजूद भी ये शेयर नहीं चल रहा है। तो इसके पीछे क्या रीज़न है और ये शेयर चलेगा तो अच्छा चलेगा। पर अगर मैं बात बताऊं तो उसके उस टाइम पे इसका रेट हुआ करता था बीस रुपये इक्कीस रुपये के आसपास में, पर ये उसके बाद ये गिर के तेरह रुपये के आसपास आ गया था। तो आप खुद सोच सकते हैं कि इस शेयर में क्या हुआ। अब ये देखिए, मैं अगर इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करता हूँ तो इसमें किसके प्रमोटर की, इसका कोई प्रमोटर नहीं है, जीरो होल्डिंग है। इंडिविजुअल के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग मतलब अच्छी खासी होल्डिंग चौंतीस परसेंट की है। इंस्टीट्यूशंस जो है सात परसेंट होल्ड करते हैं। बाकी एफआईआई के पास में इसकी सबसे ज़्यादा छियालीस परसेंट के आसपास है और गवर्नमेंट के पास कोई स्टेक नहीं है, अदर्स के पास बारह परसेंट है। अगर इसको मैं बताता हूँ कि इस बैंक को जो भी चला रहा है वो इंडिविजुअल्स हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं हमारे जैसे आपके जैसे वो, और जो एफ I I's हैं, अगर एफ I I's अपना पैसा निकाल लेती है तो ये और गिर जाएगा। तो ये इसलिए थोड़ा सा रिस्की शेयर मेरे को लगता है और इसीलिए इतना ज़्यादा वोलेटाइल हो रहा है कि गिर रहा उठ रहा है। अब अगर नेक्स्ट बात करते हैं कि इसमें ब्लॉक डील, लेटेस्ट जो ब्लॉक डील्स हुई हैं तो south indian bank में ब्लॉक डील bse में जो हुई थी, ये मैं आपको बताता हूँ, नौ अप्रैल को हुई थी। लास्ट जो ब्लॉक डील वो हुई थी सात लाख चौदह इकहत्तर लाख, सॉरी हाँ सात लाख चौदह हज़ार चार सौ छत्तीस शेयरों की इसकी ब्लॉक डील थी सत्रह रुपये पच्चीस पैसे पे। अब आपको बताता हूँ दूसरी जो हुई थी ब्लॉक डील क्वांटिटी थी पाँच लाख सैंतीस हज़ार सात सौ तिरासी शेयरों की ब्लॉक डील अठारह रुपये पच्चीस पैसे पे हुई थी। और अभी जो इसका शायद चल रहा है रेट वो चल रहा है सोलह रुपये सत्तर रुपये साठ पैसे। तो दो ब्लॉक डील लगी है, एक आठ अप्रैल को, एक नौ अप्रैल को। ये दोनों ब्लॉक डील्स अच्छी खासी क्वांटिटी में हुई है और उस हिसाब से शेयर को थोड़ा बहुत तो भागना चाहिए था। हालांकि भागा भी था या साढ़े अठारह रुपये के आसपास तक पहुंच के वापस अभी साढ़े सत्रह के ऊपर कर रहे हैं ट्रेड। अब बताता हूँ इसका सपोर्ट कहाँ है। तो टेक्निकल सपोर्ट अगर रिसेंट बात करता हूँ तो इसका सत्रह रुपये सत्तर पैसे का पहला रेजिस्टेंस है, दूसरा रेजिस्टेंस सत्रह रुपये अट्ठानवे पैसे पे है और सपोर्ट सत्रह रुपये बत्तीस पैसे, सत्रह रुपये आठ पैसे पे इसका सपोर्ट है। अगर इन लेवल्स को पार करता है तो और भागेगा, अगर इस सपोर्ट को ब्रीच करता है तो और डाउन मारेगा। इसका डेमा भी आप देख रहे हैं, बीस दिन का डेमा सोलह रुपये छाछठ पैसे है, पचास दिन का चौदह रुपये चौरानवे पैसे और दो सौ दिन के डेमा अगर बात करते हैं तो सोलह रुपये आठ पैसे, जिसके ऊपर ये दो सौ दिन के डेमा के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। अब अगर मेरा व्यू है तो मेरा व्यू ये है कि अगर आपने इस शेयर को ले रखा है तो इसको हर उछाल में जो भी आपको उछाल मिलता है उस उछाल में आप अपना प्रॉफिट बुक करके इस शेयर से कट मार जाएं। और अगर आपका बहुत ही ऊपर पे है तो अभी टाइम है इसको एवरेज करके अपने को कॉस्टिंग को नीचे लाएं और जैसे ही थोड़ा सा ऊपर हो इसको बेच के आउट हो जाए, एग्जिट करें। इसमें मैं अपनी तरफ से चाहे कोई कितना भी बोलता रहे ये जैकपॉट शेयर है, ये उड़ान भरेगा, मल्टी बैगर होगा, ये कुछ नहीं। आपके पास इससे बेटर ऑप्शंस अवेलेबल है मार्केट के अंदर में, जैसे एस बी आई हो गया, एस बी आई में आप डालिए, येस बैंक है वो भी अभी चलेगा, और इसके बाद I C I C I bank, Axis bank, H D F C bank, Kotak Mahindra bank और इसी तरीके से कई बैंक आपके पास हैं, अवेलेबल हैं, जो कि इससे बेटर है, इससे अच्छे हैं। अगर आपको ये छोटे ही शेयर खरीदने छोटे बैंक में तो पी एन बी कोई ख़राब नहीं है, वो भी इससे तो बेटर ही है। तो ठीक है, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और मेरी व्यू के ऊपर आपको ध्यान रखना है। अगर उसके बाद भी आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि क्योंकि पैसा आपका है, आप अपने हिसाब से और अपने एनालिसिस के ऊपर अपना पैसा लगाएं, क्योंकि मार्केट ऐसा होता है कि ये किसी की भी नहीं सुनता है, ना ये किसी कोई भी विश्लेषक विश्लेषक बैठा हो वो, ना ही ये किसी की, ये तो सेंटीमेंट ही सेंट मार्केट का जिस तरफ चला जाए उसी तरफ से होता है। जैसे कि रिसेंट आपने देखा होगा विप्रो के ऊपर सबसे बुल थे बुल थे, एक ख़राब न्यूज़ आई वो तुरंत गिर गया। तो पैसा आपका है और आपको चूज़ करना है स्टॉक, बाकी हमारा काम था आपको बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको एक बार शेयर, लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो यूट्यूब पे सिर्फ मेरा नाम सर्च करना है, vinay sengar, आपको मुझे मैं टॉप पे मिलूंगा। Thanks for watching this video.